इन छात्रों को CBSE examination fees, registration fees नहीं देनी होगी। Did you know? Hello students, this is me MuDita and once again welcome back to your own channel MuDita IAS WaRriors. So students, CBSE ने ट्वेंटी वन ऑफ सितंबर को एक सर्कुलर रिलीज किया है जहां पे ये क्लियर किया गया है कि किन स्टूडेंट्स को registration fees and examination fees नहीं सबमिट करनी होगी। साथ ही में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अभी बहुत ही तेज़ी से स्कूलों में रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस चल रहा है जहां पे बच्चों से एग्जामिनेशन फ़ी ली जा रही है, तो किस स्टूडेंट को कितनी एग्जामिनेशन फ़ी देनी होती है, और बच्चे बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं कि मैम हमारे स्कूल में कम लिया जा रहा है, हमारे में ज़्यादा लिया जा रहा है, तो एक्चुअल में CBSE की तरफ से कितनी फ़ी ली जाती है और किस तरीके से ली जाती है वो सब कुछ मैं आपको बताने वाली हूँ। सो गाइस, पहले मैं आपको बता दूँ कि बोर्ड एग्जामिनेशन आपके दो बार इस बार होने वाले हैं, term 1 एंड टर्म 2। लेकिन जो CBSE का जब भी बोर्ड होता है ना, तो हमेशा देखिए पहले उसका रजिस्ट्रेशन करवाया जाता है। अगर आप क्लास नाइन्थ या इलेवेंथ में हैं तो आपका पहले ही नाइन्थ और इलेवेंथ में अपकमिंग बोर्ड के लिए रजिस्ट्रेशन किया जाता है। जब आप नाइन्थ में हो तो टेंथ के लिए रजिस्ट्रेशन किया जाता है, जब आप इलेवेंथ में हो तो ट्वेल्थ के लिए रजिस्ट्रेशन किया जाता है और वहाँ पर भी आपको एक फ़ीस पे करनी होती है। इसके बाद जब आप टेंथ एंड ट्वेल्थ में आ जाते हो, टेंथ एंड ट्वेल्थ के स्टूडेंट जो बोर्ड में अपीयर होने जा रहे होते हैं तो उनका पूरा डाटा तैयार किया जाता है और उनसे एग्जामिनेशन फ़ीस ली जाती है CBSE के थ्रू, कितने वो एग्जाम में अपीयर होंगे उनका पूरा डाटा लिया जाता है और उनके मतलब कितने प्रैक्टिकल होने वाले हैं, कितने एग्जाम सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग फ़ीस होती है। ठीक है, तो चलिए हम बात कर रहे हैं CBSE board exam 2021-2022। First of all मैं पहले आपको ये बता दूं कि किन स्टूडेंट से फीस नहीं ली जाएगी, जो लेटेस्ट सर्कुलर रिलीज हुआ है। सो ये आप लोग देख सकते हैं, the Central Board of Secondary Education CBSE has announced to waive exam fee and registration fee of those student who have lost their parents due to COVID-19 has asked school to provide the detail of these students after verifying the genuineness. So यहाँ पे CBSE ने बोला है कि क्लास नाइन टू ट्वेल्थ, देखिए नाइन्थ एंड इलेवेंथ का रजिस्ट्रेशन होता है, टेंथ ट्वेल्थ का एग्जाम होता है, ठीक है, बोर्ड एग्जाम होता है। सो, वो सभी स्टूडेंट नाइन टू ट्वेल्थ के हमारे जिन स्टूडेंट्स ने अपने पेरेंट्स को अपने पेरेंट्स को खोया है ड्यू टू कोविड, ठीक है, कोविड नाइन्टीन की वजह से, या फिर उनके जो गार्जियन पेरेंट थे यानी अब तक जो उनकी देखभाल कर रहे थे उनके साथ कुछ हुआ है, ठीक है, उनकी डेथ हुई है, या फिर जो भी उनके गार्जियन थे जो भी उनका खर्चा उठाते थे, अगर उनको कोविड नाइन्टीन की वजह से उन्होंने उन्हें लॉस किया है, तो ऐसे सभी स्टूडेंट से ना तो रजिस्ट्रेशन फ़ी ली जाएगी ना तो एग्ज़ाम फ़ी ली जाएगी।
और CBSE ने कहा है कि ऐसे सभी स्टूडेंट का आप लोग एक लिस्ट बना के, ये सर्कुलर 21 सितंबर को, बिल्कुल लेटेस्ट है, 21 सितंबर को CBSE ने रिलीज़ किया है कि सभी स्कूल या कॉलेज के बच्चे जो CBSE के अंडर आते हैं उनसे एग्जामिनेशन फ़ी, रजिस्ट्रेशन फ़ी नहीं ली जाएगी। सभी स्कूल वाले उन बच्चों का कंप्लीट डिटेल बनाकर एक रियल लिस्ट बनाकर हमें भेजें। अब हम बात करते हैं एलओसी की, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स की। जितने बच्चे class 10 and 12 में बोर्ड एग्जाम में अपीयर होने वाले होते हैं उन सबका लिस्ट ऑफ कैंडिडेट तैयार किया जाता है। आपको बार बार सुनने को मिलेगा एलओसी तैयार हो रहा है, एलओसी तैयार हो रहा है। अब देखिए इसमें फ़ीस कितनी लगती है। तो देखिए अगर हम टेंथ क्लास की बात करें कि अगर आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं तो आपकी कितनी फ़ीस लगेगी एग्जामिनेशन फ़ीस CBSE के थ्रू। देखिए CBSE जो आपका एग्जाम कंडक्ट कराता है, पूरा प्रोसेस होता है, तो उसके लिए कुछ चार्ज किया जाता है। सो अगर आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं, इंडिया में हैं, ठीक है, मैं इंडिया के लिए बात कर रही हूँ क्योंकि CBSE बोर्ड अदर कंट्रीज़ में भी चलता है, वहाँ फीस चार्जेस अलग होती हैं। तो अगर आप टेंथ के स्टूडेंट हैं, इंडिया में हैं, तो आपके लिए फ़ी होता है पंद्रह सौ से लेके फिफ्टीन हंड्रेड टू एटीन हंड्रेड। ये वरी क्यों करता है? It's completely depend on the number of subject. If you have a five subject, अगर आप फाइव सब्जेक्ट बोर्ड एग्जाम में पांच सब्जेक्ट देने जा रहे हो तो आपका पंद्रह सौ होगा, यानी थ्री हंड्रेड पर सब्जेक्ट फी चार्ज होती है। ठीक है, समझ लीजिए तीन सौ रुपये, थ्री हंड्रेड थ्री हंड्रेड रुपये पर सब्जेक्ट आपका लगने वाला है। ठीक है, तो अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो और आपका फाइव सब्जेक्ट है तो आपको पंद्रह सौ देने होंगे, और अगर आपका सिक्स सब्जेक्ट है तो आपको एटीन हंड्रेड देने होंगे। इसलिए मैंने कहा कि क्लास टेंथ के स्टूडेंट के लिए कितना वरी करता है, पंद्रह सौ से लेके अट्ठारह सौ तक होता है। और कुछ स्कूल में क्या होता है, छः के बदले सात सब्जेक्ट भी रखते हैं, ठीक है, एडिशनल दो सब्जेक्ट रख लेते हैं, तो वो लोग इक्कीस सौ भी आपसे ट्वेंटी वन हंड्रेड भी ले सकते हैं। It's completely depend on the number of subject. और ये सब्जेक्ट क्यों रखे जाते हैं, देखिए टेंथ क्लास में आपको पता होगा कि आप लोग अगर गवर्नमेंट स्कूल में हो तो आपसे थ्री लैंग्वेज आपको दी जाती है, इंग्लिश भी आप लोग पढ़ते हो, हिंदी भी पढ़ते हो और साथ में संस्कृत या उर्दू भी पढ़ते हो। तो यहाँ पे दो सब्जेक्ट में अगर बच्चा पास है, अगर किसी एक मेन सब्जेक्ट में फेल होता है तो उसे थर्ड से पास कराया जाता है, इसलिए एडिशनल सब्जेक्ट थोड़े ज़्यादा रखे जाते हैं। तो यहाँ पर सब्जेक्ट की आपको थ्री हंड्रेड देनी है। ओके, इसके अलावा कई स्कूलों में IT वगैरह एक्स्ट्रा पढ़ाते हैं तो उसका भी आपको उसके हिसाब से चार्ज देना होता है। तो पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ आपको देना होगा। ठीक है, it's depend on number of subject. अगर हम ट्वेल्थ की बात करें तो ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स का कितना चार्ज है, तो ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स का फिफ्टीन हंड्रेड टू ट्वेंटी फोर hundred, ये भी डिपेंड करता है नंबर ऑफ सब्जेक्ट पे कि अगर एक ट्वेल्थ का स्टूडेंट है तो उसके सब्जेक्ट कितने हैं, फाइव सब्जेक्ट तो मेन होते ही हैं ट्वेल्थ में, साथ में एडिशनल वन सब्जेक्ट स्कूल वाले लगवाते हैं, जैसे फिजिकल एजुकेशन हो गया, कुछ एडिशनल सब्जेक्ट्स लगवाते हैं। ठीक है, अगर बच्चा मेन सब्जेक्ट में फेल है तो उसे पास करने के लिए, तो उसके अकॉर्डिंग उसका एटीन हंड्रेड या ट्वेंटी वन हंड्रेड हो सकता है। साथ में जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट होते हैं उनके प्रैक्टिकल्स भी होते हैं, ठीक है, उनके प्रैक्टिकल्स होते हैं तो प्रैक्टिकल करवाने के लिए भी एग्जाम फ़ी ली जाती है।
इसलिए ट्वेल्थ ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए पंद्रह सौ से लेके चौबीस सौ तक का ये पूरा डाटा आता है। तो ये सब बच्चों के लिए वरी कर सकता है number of subject, number of practical को लेकर। इसके अलावा एक और चीज़ है कि अगर आप एससी या एसटी कैंडिडेट से आते हैं, शेड्यूल कास्ट या ट्रिब्यूट कास्ट से आते हैं, एससी एसटी से आते हैं, तो उन बच्चों को थोड़ा सा अजम फीस में कमी दी जाती है। जैसे कि अगर आप जनरल से हैं और आपसे फिफ्टीन हंड्रेड लिया जा रहा है एक जनरल स्टूडेंट से, तो एस सी एस टी से ट्वेल्व हंड्रेड लिया जाएगा, ठीक है। वो तो एक नियम चला आ रहा है। तो ये पूरा डाटा है। आई होप आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे किसको कितनी फीस देनी है। अगर आप टेंथ के बच्चे हो, टेंथ के स्टूडेंट हो, ठीक है, तो आपके जितने सब्जेक्ट हैं पर सब्जेक्ट तीन सौ रुपये आप लोग लगा लीजिए। ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं पर सब्जेक्ट थ्री हंड्रेड प्लस आप प्रैक्टिकल को ऐड अप कर लीजिए। और अगर आप एस सी एस टी के हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपका थोड़ा सा कम हो जाएगा टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड। और जिन बच्चों ने अपने पेरेंट्स को लॉस किया है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन या किसी भी कंडीशन की वजह से गार्जियन पेरेंट को, तो उनका बिल्कुल भी फीस नहीं लिया जाएगा। ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है। आई होप आपके डाउट क्लियर हो गए हो। बहुत सारे बच्चे घबरा रहे थे, मैम एटीन हंड्रेड स्कूल वाले मांग रहे हैं, ये कैसा है, तो उसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं, ये हमेशा से चला आ रहा है, ये हमेशा से मतलब बोर्ड एग्जाम फीस ली ही जाती है, ठीक है, ये कोई नई चीज़ नहीं है, हमेशा से ली जाती है। और बहुत सारे प्राइवेट स्कूल वाले ऐसे हैं जो जैसे CBSE को तो एटीन हंड्रेड देना है, बट वो बच्चों से टेन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड, फाइव थाउजेंड मांग रहे हैं। तो देखिए CBSE को तो जो ये है जेन्युइन डाटा, इतना ही फीस जाता है, बाकी प्राइवेट वाले कैसे चार्ज करते हैं वो हमें नहीं पता, बट गवर्नमेंट के थ्रू इतना ही चार्ज किया जाता है। सो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी। आई होप आपके सारे डाउट क्लियर हो गए हों। फॉर मोर अपडेट्स चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर कमेंट करें। कोई डाउट रहता है तो वो कमेंट में पूछ सकते हैं। क्लास टेंथ के लिए स्पेशल सीरीज स्टार्ट हो चुकी है, ज़ीरो से हीरो, जो आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करने वाली है, आपकी रिवीजन में, आपकी प्रिपरेशन में। सो मेक श्योर आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।